मुझे पता है कि क्रिलिन ड्रेगन बॉल जी का कोई ग्रेटेस्ट केरेक्टर नहीं है उसके विकनेस को साइड में रखते हुए आज हम बात करने बाले हैं कि क्रिलिन को बुलेट कैसे लग सकती है सबी लोगों ने एक नॉलेज किया है कि जी फाइटर्स के बीच में क्रिलिन बहुत ज़्यादा विक है पर जब वो नॉर्मल लोगों के साथ रहता है तो वो सूपरमेन से कम नहीं Like normal people के बीच में Krillin सबसे ज़्यादा ताकतवर है और Krillin इतना ज़्यादा fast है कि वो cars को भी outfly कर सकता है अगर वो इतना ज़्यादा fast है तो bullet उसे कैसे लग सकती है माना के ये तब हुआ था जब वो अपने fellow officer को बचा रहा था पर फिर भी वो इतना तेश तो है कि वो एक bullet को एवट कर सकता है Dragon Ball के अंदर Krillin को बहुत लोगों ने suit किया था पर तब तो वो damage नहीं हुआ तो Dragon Ball G के अंदर Krillin को bullet केसे लग सकती है जो भी है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो